हेलो दोस्तों आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारी ओफिशल यूटूब चैनल पर आज हम आपके लिए लेकर आए हैं स्टीम बॉयलर से मावा खुआ बनाने का प्लांट दोस्तों यह वीडियो उन लोगों के लिए हैं जो दूद का बिसनस करते हैं या दूद से किसी भी प्रकार की मिठाई बनाने का कारे करना चाते हैं यदि आप भी हमारा ये प्लांट लगवाना चाते हैं तो नीचे दिये गए हमारी नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं यह जैपूर स्टीम एनर्जी कमपनी के द्वारा लगाया गया है इस plant में चार automatic वर एक manual दोनों तरह की कढ़ाईयां लगाई गई हैं जिनने steam boiler से update किया जा रहा है यह इन कढ़ाईयों को मावा खुआ बनाने के काम में लिया जाता है यह steam से चलने वाली कढ़ाई है इसके लिए steam boiler की जरुएत पड़ती हैं एक automatic कढ़ाई में आप एक बैच में 20 लीटर दूद का मावा 20 मिनट में आसानी से बना सकते हैं इन कढ़ाईयों में पल्टों की साहता से दूद घूमता रहता है जिससे दूद कढ़ाईयों में नहीं लगता हमारे पास एक कढ़ाई से लेकर सभी प्रकार के boiler बटी उपलब्थ हैं जिसे आप मावा खुआ, पनीर पेठा, रसकुला, बूरा का प्लांट, गुड का प्लांट, कैंडी प्लांट, आधी सभी कारे कर सकते हैं इस प्लांट की सायता से आपका इंधन और समय दोनों की बचचत होगी जिससे आप कम समय और कीमत में अधिक उत्पादन कर सकते हैं जिससे आपका मुनाफ़ा भी अधिक होगा और आपका बिजनस भी और अधिक बढ़ेगा इस spoiler में इधन की बचचत होती हैं 100 लीटर दूद का मावा खोवा बनाने में सिर्फ 23 किलो लकड़ी लगेगी बॉयलर लकड़ी, गैस या सौलर से चला सकते हैं बॉयलर सभी उध्योग में लगा सकते हैं जहां ही वेस्ट टीम की आवश्चता होती हैं यदि आप डैरी दुग्द उद्योग से जुड़े हुए हैं या दूद से मिठाई हैं